ओम गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। Parashar Jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। राशि चक्र के अंतर्गत पड़ने वाले प्रभावों में वार्ता करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों पर जून माह में क्या प्रभाव होंगे तथा किन ग्रहों की सकारात्मकता और नकारात्मकता किन किन जीवन के बिंदुओं पर पड़ेगी। वृश्चिक राशि के जातकों के लग्न के अधिपति मंगल माह के प्रारंभ में अठारह जून से पूर्व चतुर्थ स्थान पर गोचर कर रहे हैं तथा अठारह जून के पश्चात पंचम स्थान में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। वृश्चिक राशि के जातकों के द्वितीय स्थान पर केतु वक्र गति से आचरण कर रहे हैं तथा तृतीय स्थान पर मकर राशि में शनि व बृहस्पति वक्री गति से आचरण कर रहे हैं। उनतीस जून में यहां से वक्र गति से आचरण करते हुए बृहस्पति नीच राशि से निकलकर अपनी स्वराशि धनु राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। लग्न के अधिपति के विषय में पूर्व में ही वार्ता कर चुके हैं। चतुर्थ स्थान पर अठारह जून से पूर्व तथा इसके पश्चात पंचम स्थान पर गोचर करेंगे। सप्तम स्थान पर वृषभ राशि में वृषभ राशि के ही अधिपति शुक्र गोचर कर रहे हैं तथा यहाँ शुक्र वक्री तथा अस्त अवस्था में भी रहेंगे और पच्चीस जून को शुक्र यहाँ से वक्र गति से आचरण करना बंद कर देंगे, अर्थात मार्गी हो जाएंगे। चौदह जून से पूर्व सूर्य भी यहीं गोचर कर रहे हैं। चौदह जून के पश्चात सूर्य मिथुन राशि में अष्टम स्थान में गोचर करेंगे, जहां पूर्व से ही बुध तथा बुध तथा राहु गोचर कर रहे हैं। यहां बुध अठारह जून को वक्री तथा तेईस जून को अस्त गति स्थितियों में चले जाएंगे। एकादश स्थान पर कन्या राशि के चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। इस संपूर्ण गोचर का वृश्चिक राशि के जातकों पर यह प्रभाव होना संभावित है कि वृश्चिक राशि के जातकों को स्वास्थ्य की ओर से कुछ न्यूनता प्रकट होंगी, उत्साह में न्यूनता आएगी, विशेष तौर पर आप थकान भी महसूस कर सकते हैं। अर्थात निरंतर कार्य का भार आपको बोझिल बना सकता है, आपको यह अनुभव करा सकता है कि आपके ऊपर बोझ बहुत सारा भार पड़ा हुआ है। उत्साह आप में निरंतर बनने की संभावनाएं हैं, क्योंकि वृश्चिक राशि के जातकों के अंदर उत्साह की फैक्ट्री होती है, अर्थात इनके अंदर उत्साह निरंतर, हर्ष निरंतर बनता ही रहता है, अतिरेक पर होता है।
परंतु वर्तमान समय में कार्य की अधिकता आपके विश्राम की स्थितियों को नकारात्मक करेगी। अपने आप को थकावट के अनुरूप मान सकते हैं और इस स्थिति में वृश्चिक राशि के जिन जातकों को सामान्य रूप से कफज, पित्तज और वायुज इन तीनों दोषों में से मुख्यतः जो भी दोष है उससे संबंधित गुण प्रकट हो जाएंगे। अर्थात जिन्हें कफज स्थिति है उनको उससे संबंधित रोग खांसी, नजला, जुकाम आदि की स्थितियां प्रकट होंगी। जिन्हें वायुज रोग है उनसे उन्हें शरीर में दर्द, पेट दर्द, आपके भोजन के अच्छी तरीके से पाचन क्रिया में त्रुटि, अर्थात अच्छी तरीके से पाचन क्रिया न होना, ऐसी अवस्थाएं प्रकट हो सकती हैं। जिनको पित्तज रोग हैं उनको एसिडिटी आदि की समस्याएं, आर्थराइटिस भी बनने की संभावनाएं होती हैं। आर्थराइटिस का पेन, दर्द, इससे संभावित जो रोग वृश्चिक राशि के जातकों को हैं, यहाँ उनकी वृद्धि होने की संभावनाएं प्रकट हो जाती हैं, लक्षण प्रकट होने प्रारंभ हो जाते हैं। परंतु यह सब लक्षण आपके कार्य करने के की अति उत्साह पर नियंत्रण नहीं कर पाएंगे, अति उत्साह को नहीं रोक पाएंगे, यह उत्साह बढ़ता रहेगा। वृश्चिक राशि के जातकों को यहाँ इस विषय पर विशेष ध्यान देना होगा। कार्य क्षेत्र में भी इसका प्रभाव पड़ेगा। आपकी मानसिक, बौद्धिक, वैचारिक तथा वाक्य संरचना, वाकपटुता पर भी इसका प्रभाव होगा। इसी से आपके धन के मार्गों में रुकावट आने की पूर्ण संभावनाएं हैं। जो वृश्चिक राशि के जातक नौकरी आदि संबंधित क्षेत्रों में हैं उनको मन लगाकर कार्य करने की आवश्यकता है। अपने आप को आराम देने की भी आवश्यकता है। इसका सामंजस्य किस प्रकार बनाना है यह आप भली प्रकार से जानते हैं। इस सामंजस्य को बनाकर ही कार्य को अपने अनुरूप कीजिए। वृश्चिक राशि के जातकों के पंचम स्थान पर अठारह जून के पश्चात मंगल के आने से बौद्धिक क्षमताओं में तीव्रता आएगी, परंतु इसको कार्य रूप में मत लेना। इन योजनाओं पर क्रियान्वयन करने में थोड़ा समय व्यतीत करना, संतान पक्ष की ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। संतान पक्ष में उग्रता तथा व्यग्रता दोनों ही गुण बहुत तेजी से बढ़ने की संभावनाएं वृश्चिक राशि के जातकों के प्रकट होती हैं। शत्रु पक्ष भी इस समय पर प्रबल होगा। शत्रु पक्ष को अपनी बाहें फैलाने का समय प्राप्त होगा। आपकी निंदा तथा आलोचना करने का समय भी उन्हें प्राप्त हो सकता है, अवसर प्राप्त हो सकता है। क्योंकि बहुत समय से वृश्चिक राशि के जातक तथा उनके शत्रुओं में संवाद अथवा विवाद की अवस्था नहीं रही। कार्य का अतिरेक वृश्चिक राशि के जातकों पर रहा है। उनके कार्य क्षेत्र से संबंधित उनके शत्रु प्रतियोगी तो रिक्त स्थितियों में थे, परंतु इन्हें कार्य निरंतर रहा है। इस कार्य से संबंधित त्रुटियां अथवा सफलताएं, इन सब पर आलोचना करने का समय आपके शत्रुओं को प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि के जातकों के गृहस्थ जीवन साथी की स्थितियां थोड़ी नकारात्मक प्रदर्शित होती हैं। बौद्धिक क्षमताओं में इनकी त्रुटि अथवा शारीरिक स्थितियों में भी निर्बलता का स्वरूप प्रदर्शित होता है। विशेष तौर पर वृश्चिक राशि के जातकों के जिन गृहस्थ जीवन साथियों को अस्थि रोग से संबंधित समस्याएं हैं, उनके प्रबल होने की अधिक संभावनाएं हैं। वृश्चिक राशि के जातकों को बाहरी रूप से धन प्राप्त होने की संभावनाएं कम प्राप्त होती हैं। प्रबंध में गाढ़ता आएगी तथा प्रबंध के अनुरूप ही यदि इस इस समय पर किसी योजना के अंतर्गत धन प्राप्त होना है, जून माह में किसी आपकी योजना से धन आपको प्राप्त होना है, पूर्व से निर्धारित है, तो वह धन तो प्राप्त हो सकता है, परंतु यदि किसी बाहरी रूप से धन प्राप्त होने की संभावनाएं या लक्षण आपको प्रकट होते हैं, वह अवश्यंभावी संभव नहीं है। वृश्चिक राशि के जातकों का भाग्य प्रबल रहेगा। जहां आपकी कर्मठता प्रबल है, वहीं आपको भाग्य भी इस समय पर प्रबल रहेगा। कार्य करने की अक्षमताओं में थोड़ी कमजोरियां आएंगी, त्रुटियां भी हो रही हैं, पूर्व की त्रुटियों पर ध्यान दीजिए। हालांकि वृश्चिक राशि के जातकों पर इतना समय नहीं है कि वह इस तरफ ध्यान दे पाएं, परंतु कुछ समय निकालकर इस ओर भी ध्यान दीजिए। पूरा समय आपका कार्य की गतिशीलता में तथा कार्य में संलग्न रहने में तथा जिम्मेदारियों के को निभाने में जा रहा है, परंतु यह समय इसी ही अवस्था का है और इस अवस्था के अनुरूप आप कार्य करना बेहतर जानते हैं। लाभ की अवस्थाएं सामान्य रहेंगी, ना अधिक लाभ होगा ना अधिक हानि होगी, परंतु धन के मार्गों में व्यय की अवस्था अवश्य ही वृश्चिक राशि के जातकों के समक्ष खड़ी रहेगी। एक खर्च खत्म होगा तो दूसरा खर्च आपके सामने प्रकट हो जाएगा। मूल बिंदु की ओर विचारधारा रखें तो वृश्चिक राशि के जातकों को सामान्य रूप से रोग की संभावनाएं हैं। रोग आप पर अधिकार नहीं जमा पाएंगे, परंतु थकान, आलस्य आपको घेर सकता है, जो कि आपके कार्य क्षेत्र पर प्रभाव डालेगा। भाग्य प्रबल है, कर्मठता कार्य की प्रबल है, पराक्रम प्रबल है, इनसे लाभ भी प्राप्त होगा। व्यय की स्थितियां सामने खड़ी रहेंगी। निरंतर कर्मठ बने रहने की आवश्यकता है। शुभम भवतु। भगवान गणपति तथा माता आपका कल्याण करें।